नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तूला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों आज रात 9 बजे आपके जीवर से जुड़ी एसी खुश खबरी मिलेंगे आपके नसीब में एक एसी चमत चानक खुशियां दस तक देंगे जिसे सुनकर आप अपने कानों पर यकीन नहीं करोगी दोस्तों यह खुशियां आपके जिन्दिगी में चार चान लगा सकते हैं जिहां दोस्तों दोस्तों यह खुशियां आपके जिन्दिगी में चार चान लगा देंगे अब वह सारे परिशानिया सारे मुसीवतों का विनास एक चमतकारी के रूप में पूरा हो जाएगा किसने किसी तरह से शंपन होते जाएगे दोस्तों एक बात को बताना चाहेंगे कि आप जीवनकाल में जो भी मुसीवतों का शामना किये हैं और करते आ रहे थे वह आप अपने भगवान पर छोड़ दिये थे जिससे अब आपके इश्वर आपके बिंती को शून लिए हैं आप इश्वर के सच्चे भगत होने के कारण इस वर ने आपके सारी मुसीवतों को चुटकियों में आप पूरा करने वाले हैं और दोस्तों आपको बता दें कि कि किन किन चीजों से बच क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको उपाई बताएंगे जिसे आप अपने दिन को अच्छा और बैतर बना शके वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ मे नोटिफेकेशन बैल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चले दोस्तों बात करते हैं कि भगवान के किरपा से आपके जीवन में कैसे खुसियों का तुफान आने वाले हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं चानक नितिक क्यान के वारे में दोस्तों आचारे चानक जी कहते हैं कि मन को इतना मजबूत बनाओ कि किसी के भी किसी परकार के वहवार से मन की सांति भंगना हो पाए जी हाँ दोस्तों इसी के साथ जिसका जेसा चरित्र होता है उसको वेसा ही मित्र होता है इसी के साथ नहीं है जरुरत पुझा पाट की जिसने सेवा की मा बाप की जिहां दोस्तों अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज आज आजाना की किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुत अधिक फायदे मन भी रहेगी इसमिग्रे सितियां आपके लिए उचित भाग का निर्मान कर रही है इसलिए इनका भरपूर सदपयोग करें तता पूरे मन योग से अपने दिन रहेगा अधिकतर समय समाजिक वर राजनितिक गत्री विदियों में वेतीत होगा संतान के केरियर समंदित किसी समस्यां को सुलजाने में किसी का भरपूर सहयोग रहेगा समाजिक तथा सोस्राजिटी समंदिक गत्री विदियों में आपका योगदान रहेगा जिसे आपकी कार्य छमता और अधिक सक्सक्त महसूस होगी इन कारे में आपको मानसिक शकुन भी प्राप्त होगा दोस्तों आपके कार्य अधिकतर काम मन मुताविक तरीके से संपन होते जाएंगे आपको एसा महसूस होगा कि कोई इस्वरिय सक्ति का आशिर्वाद आपको मिल रहा है और आपको आनायस ही आत्मिक सांती महसूस होगी रिस्तदार तथा पड़सियों के साथ भी समंद में मदूरता बढ़ेगी संतान की किसी उपलब्दी से घर में खुसी भरा माहूल रहेगा आज आप हर काम को बहतरिन तरीके से पूरा करने का प्रयाश करेंगे और सफल भी करना कर भी रखना जरूरी है दोस्तों इसमें उधारी समंदी लेंदेन करना नुक्सान भी दे सकता है बुरी संगत से दूर हैं जमिन जायदा समंदी मामनों को निप्टाने में कुछ परिशानी आएगी पर्तु सफलता भी मिलेगी बिना मतलब किसी से भी ना उलजें दो दो परवाद परसितियां कुछ पर्तिकुल रहेगी किसी के साथ अधिक वाद वाद होने की इस्तिति बन रही है इसलिए बहुत अधिक साफधान रहें कुछ गलत निर्ने हो जाने की वज़े से खामियाजा भी आपको भूगतना पड़ सकता है दोस्तों इसमें वैपसाइ चाईद कमिस्चन कपडायादी से जुड़ी वैपसा में मौनाफ़ दाया किसतियां बनी ही है युना को कारुरूप से देने के लिए अभी अनुकुल है दोस्तों इसमें वैपसाइब समंदी पार्टियों के साथ संपर्क बढ़ाहें समय अनुकुल है वैपसाइ बरतमान क 24-24 रुप से चलते रहेंगे तोस्तों वेबसाइट समंधी आगामी कारियों की योजना बनाने के लिए समय बहुत ही अनुकुल है सहीत तथा कला से जुड़ी वेबसाइट में बहतरी सफलता मिलेगी मेहना तथा परिस्रम का पूरा लाब मिलेगा तोस्तों वेबसाइट गत को नजर अंदाज ना करें इसे में वेबसाइट समंधी कोई भी रिक्स लेना फायदे मन रहेगा नुकरी में कोई महत्यपुन जिम्यदारी आपके ऊपर आ सकती है प्रोमोशन मिलने का योग भी बन रहे हैं तोस्तों अब बिजनेस में चलरी परिस्यानिया से रहत मिलेग आपके आर्थिक दिरिष्टे से समय बहुत ही अनुकुल है कि सम्भावना सामने आएगी वेबपर तता कामकाज में कुछ ठोस्वा महत्यपुन निन्ने लेंगे जो की बिलकुल शही सावित होंगे इसे में नोकरी अत्वा कामकाज को लेकर चलरी परिसानी से रहत मिलेगी दोस्तों भागवान के किरपा से आपके अच्छे कर्म परदान होने के कारण आपके नसीब के दरवाजे चारों तरफ से खोल दिये गए हैं अब वेपसा में कोई भी पुंजी लगाएंगे कोई भी कारे करेंगे तो अवसिया आप उन्नती और चमतकारी हासिल करेंगे इस से मानसी और आत्मिक शिकुन मिलेगा चनुतियों से जितने के आपकी विशेश कोशिस रहेगी इसमें आप सफल भी रहेंगे परिवारी दिस्तों की विवादों को दूर करने के लिए की गई कोशिसों में सफलता मिलेगी दोस्तों आपके वहीं लव-लाइप की बात करें तो घर में आपसी समन जिसे का कुछ अभाव महसूस होगा प्रेमे प्रिम का दोनों एक दूसरे की भावना और परिस्तियां को समझेंगे दूस्तों परिवारी बतारन सुखत बना रहेगा बच्चों के साथ नर्माई में पेशा आएं तदा दोस्ताना वहवार रखें दा तो आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो आपके स्वास्त ठीक रहेगा स्वास्त से समंदी किसी भी परकार की लापरवाई ना करें अपने नयमीत चांच अवस्त करवाएं मौसम के बदला समंदी परिसानी से अपना बचाब रखें स्वास्त समंदी किसी भी परक करें दोस्तों रोज़ शुबाय योगा और वैवाम करें आपके उपाय के बारे में दोस्तों आप आगाश्मी धन प्राप्ति करना चाहते हैं तो दोस्तों सुकरवार के दिन मालक्षमी के मंदिर में जालुदान करें और कनकधारा शुरुत का पाठ करें ऐसा करने से को गंगाजल से पवित्र करें और फिर उसी धन अस्तान पर रख दें ऐसा करने से अर्ति विस्ती में सुधारा आए गा और आपके घर में धन लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जलूर करें धन्यवाद